हेलो भाइयों, अभी हम लोग बात करेंगे irctc के बारे में। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि आज के दिन भी यहाँ एक बड़ा नेगेटिव कैंडल बना है। आज भी एक बड़ा गिरावट हुआ है और इस लेवल के ऊपर ये सस्टेन करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये सस्टेन नहीं हो पाया। यहाँ आप लोग देख सकते हैं इस लेवल को ये सस्टेन करने की कोशिश किया दो दिन, लेकिन यहाँ पर भी ये सस्टेन नहीं कर पाया। अभी ये जिस लेवल पर खड़ा है आप लोग देख सकते हैं, अभी ये जिस लेवल पर है इस लेवल के आसपास अच्छा एक सपोर्ट इसको मिल रहा है इस लेवल का। आप लोग देख सकते हैं इसमें three thousand, four thousand, four thousand के आसपास एक बड़ा इसको सपोर्ट मिल रहा है। और क्योंकि ये राउंड राउंड नंबर भी एक फोर थाउजेंड है, चार हज़ार। इस लेवल को यदि ये भी सस्टेन यदि नहीं कर पाता है तब इसमें एक और बड़ा गिरावट हो सकता है और तब ये तीन हज़ार के आसपास भी इसका प्राइस आ सकता है, इस लेवल के आसपास। तो आप लोग इसमें नए अभी जो इन्वेस्ट करने के लिए सोच रहे हैं अभी कृपया अभी नहीं करें। इसमें एक रिवर्सल कैंडल बनने दीजिए, उसके बाद आप लोग कर सकते हैं इसमें इन्वेस्ट। अभी आप लोग इसमें फिबोनाची भी चेक करें इस लेवल से इस हाई तक, ये लो टू ये हाई, तो आप लोग देख सकते हैं इस लेवल को यदि हम लोग फिबोनाची यदि हम लोग यहाँ पर देखें तो ये zero point one six eight का इसका अभी इस लेवल का भी ये रिस्पेक्ट कर रहा है। यदि इस लेवल को भी ये ब्रेकडाउन देता है तो इसमें फिर से एक अच्छा गिरावट होगा। इसमें आप लोग अभी फ्रेश एंट्री अभी नहीं लें। जो ऊपर लेवल में बाइंग किए हैं वो वो अभी थोड़ा इसमें एवरेज कर सकते हैं। एक दो क्वांटिटी आप लोग लेते रहिए। जो छोटे ट्रेडर हैं, जो छोटे इन्वेस्टर हैं, वो इसमें अभी एवरेज कर सकते हैं थोड़ा बहुत। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ये पोलन फ्लैग टाइप का यहाँ पर पैटर्न बना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर ये पोलन फ्लैग इसको हम लोग कह सकते हैं। इसमें यदि इसको यहाँ से ऊपर जाना है तो यहाँ पर इसको दो तीन दिन मार्केट को होल्ड करना पड़ेगा। तीन दिन चार दिन भी यहाँ पर होल्ड करना, इस लेवल के आसपास इसको होल्ड करना पड़ेगा, इस लेवल के आसपास, तब यहाँ से ये यू टर्न ले सकता है। और कुछ अच्छा न्यूज भी आना चाहिए इसमें आप लोग। और अट्ठाईस तारीख को आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर स्प्लिट स्प्लिट भी हो सकता होगा। यहाँ पर ये stock five is to one one का रेशियो से ये स्टॉक स्प्लिट भी होगा अट्ठाईस तारीख को, अट्ठाईस अक्टूबर को। वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग कृपया वीडियो को लाइक करें। न्यू व्यूअर आप लोग कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.